Hello everyone, welcome to oliveboard SSC and railway YouTube channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं सोनू कुमार, आप सभी का रीजनिंग फैकल्टी, आप सभी का वेलकम करूंगा आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन में। तो आज के इस सेशन में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, SSC CGL 2022 बताएगा कि SSC CHSL 2023 में जो होने वाला है, जो कमिंग मार्च में आने वाला है एग्जामिनेशन, उसके लिए क्या करना है, पेपर का लेवल क्या रहने वाला है, और भी चीजें बहुत सारी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे जो कि यहाँ पर सीखने हमें हैं, किससे, cgl 2022 जो हमारा पेपर हो रखा है। तो सभी बच्चे इस वीडियो को पूरा देखना क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट बातें है ना, काफी इंपॉर्टेंट टिप्स और कहां कहां किन किन पॉइंट को ध्यान में रखना है इसके बारे में इस वीडियो में बात करूंगा। ठीक है, सारे फैक्ट के बेसिस पर सारे पॉइंट को कंपेयर करते हुए इन चीजों के ऊपर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सभी लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा, एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। सीजीएल एग्जामिनेशन जो हुआ था, आप सभी को मालूम है कि ये पेपर आपका यहां पर 1 से लेकर 13 दिसंबर 2022 में कराया गया। ठीक है, दिसंबर में पेपर हुआ आपका। अब दिसंबर में पेपर हो गया है ना, हमने पेपर देख लिया, इसकी पूरी एनालिसिस हमने देख ली, ठीक है। लेकिन हमने इससे सीखा क्या, मेन ये है कि हमने इस एग्जामिनेशन से क्या सीखा है ना। बाद में जब सीएचएसएल का नोटिफिकेशन आया उसमें भी आपने देखा कि पैटर्न चेंज हो गया, किसी को उम्मीद नहीं थी लेकिन किया गया। ट्वेल्थ बेसिस पर पेपर किया कराया जाता है, लेकिन फिर भी पेपर चेंज हुआ, पैटर्न चेंज हुआ और वो पैटर्न जो रखा गया वो कहीं ना कहीं एक सिमिलर पैटर्न रहा जो कि हमारा cgl 2022 Tier 1 का पैटर्न रहा है। तो उसके अकॉर्डिंग हमें चीजें सीखनी पड़ेगी और उसको एक बार एनालाइज करना पड़ेगा कि उसके मुताबिक हम सीएचएसएल एग्जामिनेशन के लिए हम क्या कर सकते हैं, है ना, वहां से हम क्या सीख सकते हैं, उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो cgl Tier 1 2022 पेपर जो आपका हुआ था वो एक दिसंबर एक से लेकर 13 दिसंबर 2022 में कराया गया, डिफरेंट शिफ्ट में कराया गए, है ना, 4 शिफ्ट थे एक दिन में और मतलब कई सारे एग्जामिनेशन कराए गए 1 से 13 के बीच में डिफरेंट शिफ्ट में। पेपर जो है लेवल किसी शिफ्ट में आपका इजी आया, किसी में मॉडरेट आया, किसी में बच्चे कहे टफ था, बहुत लेंदी पेपर रहा है। तो उन सभी चीजों के बारे में बात करेंगे कि उससे हमें करना क्या है। ठीक है, पेपर जो हुआ लेंदी हुआ, टफ हुआ, बहुत ईजी रहा, है ना, तो उससे क्या सीख है मेनली। और जो सीएचएसएल Tier 1 होने वाला है 2023 में होगा और वो आपका टेंटेटिव क्या दिया गया है, मार्च 2023 में कराया जाएगा। यानी कि अभी भी हमारे पास एक बार मान के चलेंगे कि 2 महीने का समय अभी भी हमारे पास है, जिससे कि कुछ अच्छी चीजें, कुछ अच्छी तैयारी हम सीएचएसएल 2023 के लिए कर सकते हैं। बस वही बातें करेंगे आज हम, ठीक है। अब एग्जाम पैटर्न देखते हैं कि cgl 2022 में जो पेपर हुआ है Tier 1 में आफ्टर पैटर्न चेंज के बाद, है ना, उसमें क्या पैटर्न रहा। cgl Tier 1 जिस तरीके से था, Tier 1 का पैटर्न वही रहा है। मेनली चेंजेस जो, जो, जो किए गए हैं वो Tier 2 में किए गए, लेकिन हाँ चेंजेस हैं Tier 1 में भी चेंजेस हैं, है ना। सभी लोग बोलते हैं, कुछ लोग बोलते हैं कि Tier 1 बिल्कुल वही सेम है जिस तरीके से होता आया है, चेंजेस जो किए वो Tier 2 में किए गए। बिल्कुल सही बात है कि पैटर्न चेंज जो हुआ है वो Tier 2 में हुआ है, लेकिन यहां पर Tier 1 में भी चेंजेस हैं। चेंजेस कहां पर हैं, तो क्वेश्चन पूछने के तरीके में है।
क्वेश्चन के लेवल में है, है ना, तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे मेन। तो यहां पर टायर वन का पैटर्न देखिए, यहां पर CGL tier one exam pattern आपके स्क्रीन के सामने ओपन है। अब यहां पर जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग में 25 सवाल हैं 50 नंबर के, यानी कि एक सवाल दो नंबर के। जनरल अवेयरनेस 25 सवाल 50 नंबर, ठीक उसी तरीके से क्वांट भी है और इंग्लिश भी है, यानी कि टोटल 100 सवाल 200 नंबर और टोटल टाइम जो है वो आपको 60 मिनट यानी कि एक घंटे का समय यहां पर दिया जाता है। ये सीजीएल का पैटर्न है और निगेटिव मार्किंग 0.50 का यहां पर निगेटिव मार्किंग है फॉर ईच रॉन्ग आंसर। एक गलती पर आपका 0.50 मार्क्स का डिडक्शन यहां पर दिया गया सीजीएल टायर वन पेपर में। अब सीएचएसएल टायर वन जो है उसका भी पैटर्न कहीं ना कहीं बिल्कुल इसी तरीके का है, ठीक है। जनरल इंटेलिजेंस यानी कि रीजनिंग 25 सवाल 50 नंबर, जनरल अवेयरनेस 25 सवाल 50 नंबर, है ना। Quant, quantitative aptitude, basic arithmetic skill. हाँ, एक चीज जरूर है कि आपको सीजीएल वाले में टायर वन में आपको यह मेंशन नहीं मिलेगा कि बेसिक अरिथमेटिक स्किल जो है वो मेंशन हो, वहां नहीं है, लेकिन सीएचएसएल में किया गया है। 25 सवाल 50 नंबर और इंग्लिश बेसिक नॉलेज ये भी मेंशन नहीं है, 25 सवाल 50 नॉलेज। अब ये दोनों डिफरेंस क्रिएट करेगा पेपर में, जो डिफरेंस क्रिएट होगा लेवल में या क्वेश्चन के पैटर्न में, क्वेश्चंस के लेवल में, वो वो डिस्कशन जो है वो हम देखेंगे अभी यहां पर कि वो डिफरेंस कौन सा है, है ना। क्योंकि सीजीएल टायर वन में भी जो क्वांट आया है वो एक डिफरेंट लेवल का क्वांट आया है, है ना। कुछ चीजें अनएक्सपेक्टेड रही है, ठीक है, तो उसके बारे में बात करेंगे हम। तो यहां पर भी 100 क्वेश्चन 200 नंबर के आपके रहेंगे और एक घंटे का समय रहेगा और 0.50 एज यूजुअल जिस तरीके से है उसमें भी और इसमें भी, है ना, 0.50 का negative marking for each wrong answer. <clears throat> आगे बढ़ते हैं, हमने दोनों एग्जाम एग्जाम का पैटर्न देख लिया, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि जो चेंजेस किए गए हैं वो चेंजेस क्या हैं। एक बार चेंजेस के बारे में हम यहां पर देखने की कोशिश करेंगे। Tier one is only qualifying in nature. Tier one का जो एक रखा गया है वो सिर्फ क्वालिफाइंग रखा गया है, ये आपके मेरिट में ऐड नहीं होगा। अभी तक क्या था कि टायर वन जो है वो आपके मेरिट में ऐड होता था, अब क्वालिफाइंग है वो टायर वन सिर्फ क्वालिफाई करना है आपको। क्यों? क्योंकि आपको टायर टू देना है। जो मेरिट बनेगा वो टायर टू पर बनेगा। Additional section of reasoning, general awareness, computer module, data entry test, ये सारी चीजें ऐड की गई है। कहां पर? आपके टायर टू एग्जामिनेशन में। टायर वन वही पेपर है, उसी तरीके से होने वाला है। Only tier two will be conducted for merit, यानी कि मेरिट जो डिसाइड होगा वो आपके टायर टू के मार्क्स पर बेसिस पर किया जाएगा। टायर वन में इसका कोई रोल नहीं रह गया है, it is only qualifying in nature, ठीक है। और बाकी जो एक नॉर्मल टायर थ्री टायर फोर के तरीके से चीजें चल रही थी वो उसको स्क्रैप कर गया कर दिया गया, उसको हटा दिया गया। तो सिर्फ दो होंगे, टायर वन टायर टू। बाकी जो डाटा एंट्री के टेस्ट हैं, है ना, कंप्यूटर के टेस्ट हैं, क्वालिफाइंग है, ये सब चीजें और भी इसमें ऐड करी गई है, वो टायर टू की बात है। लेकिन यहां पर हम बात कर रहे हैं अभी बेसिकली मेन फोकस है टायर वन के ऊपर कि टायर वन में हम किस तरीके से, है ना, अच्छा नंबर ला सकते हैं और सीजीएल से हम क्या सीख सकते हैं।
सीजीएल टायर वन जो हुआ उससे क्या सीखेंगे? तो उससे सीखने के लिए हम क्या करेंगे कि जो एक एनालिसिस रहा है पेपर का कि कौन कौन से टॉपिक हमारे लिए इंपॉर्टेंट बना जब सीजीएल टायर वन का पेपर हुआ, है ना, एक से तेरह दिसंबर 2022 में पेपर कराया गया, जितने भी शिफ्ट पेपर कराए गए, है ना, बहुत सारे शिफ्ट हुए इस दस दिनों में, इस दस बारह दिनों में। तो मतलब उसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या रहा उसके बारे में एक बार हम जानेंगे और उसी के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी हम करेंगे, क्योंकि ये एक सीख है, ये एक इंडिकेशन है कि भैया आपको इसी तरीके से अपनी तैयारी सीएचएसएल के लिए करनी पड़ेगी, क्योंकि पैटर्न चेंज हुआ है, है ना। और जहां से ये चेंजेस शुरू हुआ वो कहां से हुआ, वो सीपीओ एग्जाम 2022 से हुआ था, जो आपको 9 से 11 नवंबर के बीच में कराया गया था। ये चेंजेस आपको तभी शुरू हो गया था, लेकिन वो मेजर चेंजेस आपको सीजीएल में देखने के लिए मिला। अब यहां पर अगर हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट एरियाज ऑफ रीजनिंग कि सीजीएल जो हुआ टायर वन का पेपर, उसमें इंपॉर्टेंट एरिया रीजनिंग की कौन कौन सी रही है। तो सबसे पहले बात करेंगे यहां पर देखो, मिसिंग नंबर सीरीज से सवाल आपके बने हैं, order and ranking direction distance से सवाल आपके बने, ब्लड रिलेशन से सवाल आपके बने, सिलोलिज्म से बने, कोडिंग डिकोडिंग से बना, डाइस से बना, वेन डायग्राम से आपसे सवाल पूछा गया, मिरर इमेज वाटर इमेज से सवाल पूछा गया, पेपर फोल्डिंग एंड कटिंग से सवाल पूछा गया, करेक्ट, फिगर सीरीज से पूछा गया, फिगर काउंटिंग से एक सवाल पूछा गया, है ना, कैलेंडर से सवाल पूछा गया, और सिटिंग अरेंजमेंट जिसको हम प्रॉब्लम सॉल्विंग बोलते हैं वहां से भी सवाल पूछे गए। और उसमें circle based, linear based, row based और स्क्वायर बेस्ड हमें अरेंजमेंट देखने को मिला सीजीएल के एग्जामिनेशन में। तो अब सीएचएसएल में हमें क्या करना है कि इन सारे टॉपिक्स पे हमें फोकस करना है, तभी हम एक अच्छा नंबर क्या करेंगे, हम ला पाएंगे उसमें, ठीक है, उसमें हमें फोकस करना पड़ेगा, तभी सीएचएसएल 2023 में जो होने वाला है मार्च में, अभी भी बेटा दो महीना बच, बचा हुआ है, आप आराम से इन टॉपिक पे फोकस करें और मैक्सिमम प्रैक्टिस जो आपका होगा सवालों का वो इन टॉपिक्स के ऊपर होने चाहिए, तभी आपका एक अच्छा स्कोर बन पाएगा। 25 सवाल 50 नंबर के हैं, है ना। उसी तरीके से अगर आपने मान लो इनमें से 25 सवाल में आप अगर आपने 22 सवाल 23 सवाल कर लिए तो कितना अच्छा होगा, है ना। तो आपको करना पड़ेगा, इन टॉपिक्स पर आपको फोकस करनी पड़ेगी, क्योंकि ये क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं रीजनिंग के, जो कि आपके सीजीएल में पूछे गए, जो कि आपके सीजीएल में पूछे गए, और ये आपके सीएचएसएल के लिए भी इसीलिए इंपॉर्टेंट बनते हैं क्योंकि ये पूछे गए हैं। मेजर पोर्शंस क्वेश्चन का यहां से आया है। आगे बढ़ते हैं, ये तो बात हो गई रीजनिंग की। अब हम बात करते हैं यहां पर important areas of quantitative aptitude. Quant में आपके कौन कौन से इंपॉर्टेंट एरियाज रहे हैं, ठीक है। अब यहां पर एक चेंज है, यहां पर एक चेंज है, वो चेंज क्या है मैं आपको बताऊंगा। अगर आप देखेंगे ये जो डाटा दिया गया है ये आपका सीजीएल का डाटा है, सीजीएल टायर वन एग्जामिनेशन जो कराया गया था, है ना, उसका एक डाटा है कि उसमें जो आपके पोर्शंस पूछे गए उसमें कौन कौन से पोर्शन कितने कितने सवाल रहे हैं मेजरली वो आपको दिया गया। ज्योमेट्री से, मेंसुरेशन से, डाटा इंटरप्रिटेशन से, algebra, trigonometry, number system, profit and loss, simple interest, compound interest, time and work, time speed and distance, simplification, ठीक है। ये मेजर टॉपिक्स रहे हैं जहां से सवाल बने, मेजर टॉपिक जहां से सवाल बने। लेकिन सीएचएसएल के एग्जाम पैटर्न में अगर आप, आपने देखा होगा वहां पर कुछ चेंजेस किए गए। सीजीएल के एग्जाम पैटर्न में वो चेंजेस नहीं लिखे गए हैं। अगर हम यहां पर उस स्लाइड पे चलें तो एक बार मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि सीएचएसएल वाले में क्या लिखा हुआ है कि बेसिक अरिथमेटिक स्किल्स, यानी कि एडवांस वाले सवाल जिस तरीके से आपके सीजीएल में आ रहे थे वो आपके सीएचएसएल में नहीं आएंगे। मेजर पोर्शंस, ज्यादा से ज्यादा सवाल जो होगा वो बेसिक बेसिक अरिथमेटिक स्किल से पूछा जाएगा। इसका मतलब साफ साफ यही है कि बेसिक अरिथमेटिक स्किल से सवाल ज्यादा होंगे, ठीक है। क्वांट की बात कर रहे हैं हम। बाकी जो पोर्शंस हैं आपको देख, आप देख ही रहे हैं यहां पर कंपाउंड इंटरेस्ट है, सिंपल इंटरेस्ट है, प्रॉफिट लॉस है, एवरेज हो गया, परसेंटेज हो गया, है ना, टाइम डिस्टेंस हो गया, टाइम एंड वर्क हो गया, बोट एंड स्ट्रीम हो गया, एलिगेशन मिक्सचर हो गया, मतलब काफी काफी सारे आपके अरिथमेटिक टॉपिक बनते हैं जो कि आपके लिए यहां पर इंपॉर्टेंट बनेंगे। तो क्वांट में बेटा आपको इसी तरीके से अपने आप को सीएचएसएल के लिए तैयार करना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब हम बात करेंगे यहां पर इंग्लिश लैंग्वेज, जो आपका इंग्लिश का पेपर है उसके बारे में देखते हैं कि सीजीएल में किस तरीके से चीजें रही। सीजीएल में यहां पर आपके जो सवाल पूछे गए हैं वो फ्रेजल वर्ब से रहे हैं, क्लोज टेस्ट से पूछे गए, antonyms, synonyms, active and passive voice, ठीक है। <clears throat> उसके बाद यहां पर एरर डिटेक्शन, स्पेलिंग एरर्स, एक और आपका टॉपिक बहुत ही अच्छा रहा है जो कि था स्पेलिंग एरर्स के ऊपर, ठीक है। उसके बाद फिल इन द ब्लैंक्स हो गया, ईडियम्स एंड फ्रेजेस हो गए, कॉम्प्रिहेंशन और पैसेज हो गया, और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो गया, ठीक है। ये आपके हाईलाइटेड टॉपिक्स रहे हैं सीजीएल टायर वन 2022 के पेपर में। तो सीएचएसएल में क्या करना है, हमें इनको फॉलो करनी पड़ेंगी, यानी कि मेजर एरियाज जो आपको प्रिपेयर करना है वो होगा आपके पास एंटोनिम्स, सिनोनिम्स आपको अच्छे से करना है, फ्रेजल वर्ब आपको अच्छे से करना है, स्पेलिंग एरर आपको अच्छे से करना है, ईडियम्स एंड फ्रेजेस आपको अच्छे से करना है, ठीक है। और जो आपका फिल इन द ब्लैंक्स और क्लोज है ये आपको अच्छे से करना पड़ेगा। ये मेजर पोर्शंस हैं जो कि इंग्लिश में कवर किए जाते हैं, आपके सीएचएसएल में भी और सीजीएल में भी किए गए थे। तो इस तरीके से आप, है ना, इन मेजर टॉपिक्स के ऊपर क्या करेंगे, आप एक अच्छा प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, इंग्लिश के लिए। अब हम लास्ट में एक बार बात करेंगे जीके, जीएस और करंट अफेयर्स कि इनमें किस तरीके का सवाल, किन किन टॉपिक से कौन कौन इंपॉर्टेंट एरियाज रहे हैं जीएस से लेकर या फिर करंट अफेयर्स को लेकर, जिससे सवाल पूछे गए।
क्योंकि हम आप, मैंने आपको क्या बताया कि यहां पर जो हम एक कंपैरिजन करेंगे, एक आकलन करेंगे, एक डाटा एनालिसिस करेंगे कि सीजीएल टायर वन पेपर जो हुआ उससे हमें क्या सीखना है, और वही बतलाएगा कि सीएचएसएल में हमें क्या करना है और किस तरीके से तैयारी करनी है। अब यहां पर देखिए, करंट अफेयर्स जो है वो करीबन सात से आठ सवाल करंट अफेयर्स से पूछे गए। साइंस से आपके तीन से चार सवाल आए, हिस्ट्री में भी आपके चार से पांच सवाल आते रहे, पॉलिटी में तीन से चार सवाल पूछे गए, ज्योग्राफी में भी आपके एक दो सवाल रहे, कहीं किसी में दो तीन सवाल आए, ठीक है। स्टैटिक अवेयरनेस से भी आपके चार से छह सवाल आए, पच्चीस सवाल इस तरीके से पूरे किए गए, जो आपका GA general awareness current affairs का पोर्शन रहा है। अब यहां पर बात यह है कि ठीक है सर, आपने बताया कि साइंस से पूछा गया, हिस्ट्री है, पॉलिटी है, ज्योग्राफी है, स्टैटिक पार्ट है, करंट अफेयर्स है, लेकिन इनमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट एरियाज है उसके बारे में भी सर बताइए। बिल्कुल बताएंगे, क्यों नहीं बताएंगे। अब यहां पर देखिए, अगर हम बात करें सबसे पहले, तो सबसे पहले हम बात करते हैं करंट अफेयर्स की, कि करंट अफेयर्स की अगर बात करते हैं तो कितने महीने का पढ़ना चाहिए। बच्चे कहते हैं कितने महीने का करंट अफेयर्स पढ़ेंगे सर, तीन चार महीने का अगर पढ़ लें तो काम बन जाएगा। हम बोलेंगे नहीं बनेगा, क्योंकि सवाल जो पूछे गए आपके सीजीएल टायर वन में वो करीबन एक साल पहले तक का सवाल पूछा गया। So one year, one year complete year current affairs आपको पढ़ना चाहिए फॉर सीएचएसएल भी, ठीक है। एक साल का करंट अफेयर्स आपको पढ़ना है। और सबसे अच्छा तरीका, सबसे सटीक सोर्स की बात अगर हम करेंगे, या सीजीएल में भी जो एक रामबाण साबित हुआ है वो हुआ है SSC bolt magazine current affairs. कौन साबित हुआ है? SSC bolt current affairs magazine जो आता है, जो पीडीएफ आपको अवेलेबल कराई जाती है, है ना, ई बुक मिलता है, एसएससी बोल्ट करंट अफेयर्स, है ना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपको जरूर पढ़ना चाहिए। मंथली बेसिस पर ये आउट होता है, है ना। जैसे कि अभी आपका जनवरी चल रहा है तो नवंबर, दिसंबर, अक्टूबर सारे अवेलेबल है पीडीएफ, फ्री ऑफ कॉस्ट आप डाउनलोड करिए और उसको रिवाइज करें, है ना, करंट अफेयर्स में। <clears throat> अब यहां पर करंट अफेयर्स में बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं, सब टॉपिक्स हैं जो कि आपके इंपॉर्टेंट बने हैं, जैसे कि बुक एंड ऑथर्स, जैसे कि बुक एंड ऑथर्स, ठीक है, अपॉइंटमेंट्स। अपॉइंटमेंट्स मतलब यहां पर क्या होगा कि जैसे कि इंडिया में जो हमारे इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं, जो अच्छे डिपार्टमेंट है, जो हाई लेवल के डिपार्टमेंट्स हैं, है ना, वहां पर उनकी उस लेवल पर कौन-कौन नियुक्त किए गए, है ना। हो सकता है किसी फोर्सेस के डीजी रिक्वायर अपॉइंटमेंट किए गए होंगे, है ना, किसी बैंक का चेयरमैन चेंज हो गया होगा, या किसी न किसी विभाग का इस तरीके का चेयरमैन चेंज हुआ होगा, उसको लेकर। उसके बाद, उसके बाद अगर हम बात करें तो sports current affairs very very important, Sports current affairs very very important favourite topic of SSC, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करेंगे तो यहां पर है ना और कौन से टॉपिक हो सकते हैं, कल्चरल न्यूज। कल्चरल न्यूज बहुत ही एक हाईलाइटेड टॉपिक रहा है आपके एसएससी एग्जामिनेशन में। अब कल्चरल न्यूज में क्या है, तो वो ये था कि मतलब कौन से जगह पर कौन किसी स्टेट में कोई फेस्टिवल चल रहा है, है ना, या किसी भी स्टेट के कोई फेमस पर्सनालिटी है जो कि एक पार्टिकुलर डांस फॉर्म से बिलोंग करते हैं। यानी कि अगर हम बात करें तो डांसेस, है ना, डांस फॉर्म्स, या फिर यहां पर जो फेस्टिवल, जो फेस्टिवल रहा है, है ना, उसके बारे में ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट रही है, है ना। जिन लोगों ने एग्जाम दिया होगा, मैं चाहूंगा कि जितने बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं आप सभी लोग अपनी ओपिनियन को जरूर कमेंट में रखिएगा। सभी लोग कमेंट करिएगा कि क्या इन चीज, ये चीजें आप लोग, है ना, एसएससी सीजीएल टायर वन के एग्जामिनेशन में देखे थे या नहीं देखे थे, ठीक है। बस यही एक पैटर्न जो है वो एक से तेरह दिसंबर तक चला है कंटिन्यूअसली, कंटिन्यूअसली, ठीक है। चलिए, तो ये तो बात हम बता दिया आपको कि करंट अफेयर्स में आपको कहां कहां ध्यान देना है। थोड़ा सा कल्चरल पार्ट जो है वो कल्चरल और स्पोर्ट्स, ये दो चीजें जो है ना, और बुक एंड ऑथर्स, कुछ दो तीन चीजें हैं जो कि एसएससी ने अपना फेवरेट बना रखा है। जनरल अवेयरनेस करंट अफेयर्स के पोर्शन में यहां पर एसएससी ने इन तीन टॉपिक्स को बहुत ही फेवरेट बना रखा था सीजीएल के एग्जामिनेशन में। आगे बढ़ते हैं, आगे हम बात करेंगे सबसे पहले यहां पर साइंस की, ठीक है, कि साइंस पोर्शन जो है, क्योंकि देखो जनरल अवेयरनेस जब हम कहते हैं जीके जीएस करंट अफेयर्स बहुत ही बड़ा पोर्शन है, एक बहुत ही बड़ा पोर्शन है, है ना। बाकी जो है आपका जो एक रीजनिंग हो गया, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड हो गए, इंग्लिश हो गए, हाँ ठीक है, ये भी सब्जेक्ट है, इसमें भी बहुत सारी चीजें पढ़ने को होती है, बट ये जो पोर्शन है ना जीके जीएस करंट अफेयर्स बहुत वास्ट है, बहुत ज्यादा। तो साइंस की अगर हम बात करें तो तीन सब्जेक्ट आपके यहां पर आते हैं, फिजिक्स हो गए, केमिस्ट्री हो गए, ठीक है, और आपके बायोलॉजी हो गए, ठीक है। अब ये तीन सब्जेक्ट आपके यहां से सवाल पूछे जाते हैं। अगर सीजीएल में आपको याद होगा कि सीजीएल टायर वन में जो आपके यहां पर पूछे गए वो क्या-क्या पूछे गए, कौन-कौन से एरियाज काफी इंपॉर्टेंट बने हैं उन एग्जामिनेशन में, वही चीज इंपॉर्टेंट हमारा रहेगा सीएचएसएल 2023 में जो होने वाला है मार्च में एग्जाम, उसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट आपका बनता है। अगर साइंस की बात करें तो यहां पर तीनों सब्जेक्ट मिला के जो इंपॉर्टेंट एरियाज रहे वो आपके एसआई यूनिट्स है ना, एसआई यूनिट्स के बारे में पूछा गया। उसके बाद अगर हम बात करें यहां पर chemical, chemical and molecular formula, ठीक है, केमिकल और मॉलिक्यूलर फार्मूला ऑफ कंपाउंड्स, ठीक है, किसी एलिमेंट किसी कंपाउंड का एक केमिकल मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होता है, उस जैसे कि लाइम का पूछा गया था, है ना, कुछ सोडा का पूछा गया था, इस तरीके से कुछ आए थे सवाल, ठीक है, नाइट्रस ऑक्साइड का पूछा गया था, तो ऐसे वैसे सवाल हमें देखने को मिला, तो सीएचएसएल में भी वो इंपॉर्टेंट बनता है। उसके बाद विटामिन डेफिशिएंसी, विटामिन डेफिशिएंसी के ऊपर सवाल, है ना, क्योंकि हमारा काम यह है, हमने ये वीडियो इसलिए बनाई है कि एक सटीक पॉइंट टू पॉइंट प्रिपरेशन होना चाहिए बच्चों का, ताकि वो क्वालिफाई कर सके। उसके लिए पूरी ग्रंथ नहीं चाहिए, पूरी ग्रंथ हमें नहीं लिखनी है, ठीक है, हमें सिलेक्टिव पढ़ना है सीएचएसएल 2023 के लिए। उसके बाद अगर हम बात करें साइंस में, एसआई यूनिट्स हो गया, केमिकल मॉलिक्यूलर फार्मूला हो गया, विटामिन डेफिशिएंसी हो गया, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें बायो, बायोलॉजी में सेल के ऊपर, एनिमल सेल और प्लांट सेल, एनिमल और प्लांट सेल के ऊपर भी आपके सवाल यहां पर बने, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें तो बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर, कि कुछ बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर के ऊपर सवाल बने, ठीक है। तो ये सारे आपके बहुत इंपॉर्टेंट बने हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में, ठीक है बेटा, इसके ऊपर। उसके बाद अगर आप बात करोगे हिस्ट्री की, कि हिस्ट्री में कौन-कौन से टॉपिक आपके इंपॉर्टेंट रहे हैं, ठीक है। अगर हम बात करें यहां पर हिस्ट्री की, तो यहां पर जो आपका एंशिएंट रहा है वो काफी इंपॉर्टेंट रहा है, जहां से आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन हो गया, हड़प्पा हो गया, ये सारे पोर्शंस आपके पूछे गए, ठीक है। उसके बाद मॉडर्न हिस्ट्री, उसके बाद मॉडर्न हिस्ट्री का पूरा पोर्शन आपका इंपॉर्टेंट रहा है, एंशिएंट और मॉडर्न काफी इंपॉर्टेंट रहा है। वहीं पर अगर हम बात करें पॉलिटी की, तो पॉलिटी में आपके इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स क्या रहे हैं, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स काफी इंपॉर्टेंट रहे हैं, ठीक है। चाहे वो है ना, चाहे वो यहां पर फंडामेंटल राइट से रहा हो, चाहे वो डीपीएसपी से रहा हो, चाहे वो प्रेसिडेंट से रहा हो, ठीक है, चाहे वो प्रेसिडेंट से रहा हो, इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट रहा हो, है ना, इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट रहा हो, ठीक है। उसके बाद parts of constitution, parts of constitution, ठीक है। उसके बाद प्रियम्बल, ये सब पॉलिटी में काफी इंपॉर्टेंट और हाईलाइटेड टॉपिक्स हैं जिससे कि सवाल पूछता है एसएससी, ठीक है। अब हम बात करेंगे ज्योग्राफी की एक बार, ठीक है, एक बार हम बात करेंगे यहां पर ज्योग्राफी की। ज्योग्राफी में क्या क्या इंपॉर्टेंट रहा है एसएससी के हिसाब से, जैसा कि सीजीएल टायर 1 का पेपर हुआ 2022 का, उसके हिसाब से क्या क्या इंपॉर्टेंट रहा है उसके बारे में बात करते हैं। तो ज्योग्राफी में जो है बेटा यहां पर आपके river and dams, river and dams, ठीक है, रिवर एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज, सहायक नदी, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें यहां पर तो hills and plateaus, hills and plateaus काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका रहा है। तो ये सब क्या करना है आपको, रिवाइज करना है। सीएचएसएल, सीएचएसएल एग्जाम के लिए आपको ये सारे टॉपिक्स क्या करने हैं बेटा, आपको रिवाइज करने हैं, ठीक है। या फिर सॉइल के ऊपर, है ना, एटमॉस्फेयर के ऊपर सवाल पूछे गए, सवाल पूछे गए हैं, तो आपको बेटा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। सॉइल के ऊपर या फिर अर्थ के ऊपर, अर्थ के ऊपर स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ, है ना, अर्थ स्ट्रक्चर के ऊपर सवाल, ये काफी इंपॉर्टेंट पार्ट आपका रहा है ज्योग्राफी का। तो एक ओवरऑल हमने बता दिया आपको कि चारों सब्जेक्ट में आपको करना क्या है, चारों सब्जेक्ट में आपको करना क्या है, इसी तरीके से तैयारी को करनी है। सीएचएसएल 2023 में मार्च में जो आपका पेपर एक टेंटेटिव है कि मार्च में होगा, उसको लेकर तैयारी करनी पड़ेगी। आई होप आप सभी लोगों को यह समझ में आ गया होगा। आप जो भी प्रैक्टिस करेंगे, जो भी आप रिवाइज करेंगे, वो इसी तरीके से इन चीजों को ध्यान में रखते हुए, है ना, एक टाइम टेबल बनाइए और इसके हिसाब से आप अपनी तैयारी को आगे लेके जाइए। अभी भी आपके पास डेढ़ दो महीने का समय है जिसमें कि आप इन सारे टॉपिक्स को एक अच्छे तरीके से कवर कर सकते हैं, ठीक है। एक देखिए, आपको अगर पास करनी है तो एनालाइज करना बहुत जरूरी है और मैं, मैंने आपको ये चीजें करके दे दी है। अब आपका काम बस ये है कि आप अपना टाइम टेबल बनाओ और इन सारे टॉपिक्स को जितने भी यहां पर बात किए गए हैं इसको कवर कर लो, इसको बेटा कवर कर लो, है ना, बहुत फायदा होगा। नंबर अच्छे लाने के लिए आपको ये सब करने पड़ेंगे। बाकी आपके कोई भी क्वेरीज, कोई भी कमेंट्स हो इन चीजों को लेकर, कुछ भी सवाल है अगर, ठीक है, कुछ भी एनीथिंग अबाउट सीएचएसएल एग्जाम या सीजीएल एग्जाम, है ना, या जीडी एग्जाम, कुछ भी, तो आप कमेंट में जरूर लिखना। हम, मैं आपको पर्सनली उन सारे सवालों का जवाब जो है वो दे दूंगा, रिवर्ट कर दूंगा वहां पर, ठीक है। आई होप ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप सभी लोगों को समझ में आ गई होगी, ठीक है, और इसको आप फॉलो भी करेंगे ताकि एक अच्छा नंबर आप स्कोर कर पाए, ठीक है। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। सभी लोग इसको फॉलो जरूर करिएगा और अपने सजेशंस, अपने कमेंट, अपनी राय इस बारे में कमेंट में जरूर लिखिएगा, ठीक है। चलिए, thank you so much for watching this video. Have a good day, take care, God bless you.